तो दोस्तो कैसे आफ सभी मैं आशा करता हूँ आफ सब बिल्कुल ठीक होंगे दोस्तो आपने हमारी 2020 की लोगडन वाली कहानी को बड़ा प्यार दिया उसमें हमने एक दिन में ही 30,000 व्यूज क्रोस कर लिये थे और फिलाल वो 50,000 तक पहुँच चुकी है साथ ही हमारे सब्सक्राइबर का ये भी कहना था कि कहानिया जरा लंबी होनी चाहिए इसलिए मैं हफते में एक बार 30-40 मिनट तक की स्टोरी आपके लिए लेकर आता हूँ बाकी हफते के बीच में आपके लिए कुछ मनुरंजन कहानिया भी डालता रहता हूँ जिससे की हमारा साथ यूँ ही बना रहे तो इसी तरह साथ बनाने के लिए अगर आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बैल बटन ओल पे कर लीजिए और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कहानियों को अपनी आवाज दू तो मुझे कहानिया सुनने के बाद आप इंस्टाग्राम पर मैसीज कर सकते हैं मेरे आईडी है महेश आरिया यूटूबर मैं आपको वहीं मिलूँगा तो दोस्तो बिना देरी किये जल्दी से अपने अपने हैटफोन लगाएं और शुरू हो जाएं मेरे यानी महेश के सार महेश के सार और वहाँ पर अक्सर मैं अपने भाईयों के साथ रोजाना सुबा चार बज़े उट जाया करता था क्योंकि हम लोग रात को खाना खाकर नो बज़े तक सो जाया करते थे और आपको तो पता ही है अक्सर गाओं में ऐसा ही होता है इसी तरह एक दिन की बात है मैं काफी ज़्यादा ठका हुआ था पूरे दिन भर खेल कूत की वज़ा से मैं उस दिन बहुत जल्दी सो गया था यही कुछ करीबन साथ बज़े इसके बाद अगले दिन जब मेरी नीद खुली तो मुझे लगा कि चार बज़ गए हैं लेकिन जब मैंने अपने हाथ में पहनी हुई गड़ी में समय देखा तो उसमें तीन बज रहे थे तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि गर्मियों का समय था तो हम सभी लोग मिलकर छट पर ही सो रहे थे गड़ी में समय देखने के बाद मैंने सोचा कि चलो एक गंटा और सो जाता हूँ और मैं सोने की कोशिश करने लगा पर काफी देर तक कोशिश करने के बाद भी मुझे दोबारा नीन नहीं आ रही थी इसलिए मैं उठकर अपने छट पर खड़ा हो गया था और सामने का नजारा अराम से देखे जा रहा था घर के सामने कई खेट थे मैं उनको देखने लगा मेरे घर के सामने रोड पार करते ही एक बहुत बड़ा खेट था उसके बाद फिर एक रोड और आती थी उस रोड के आगे चलकर आम के बगान थे तो मैंने अपने खेटों की तरफ देखा तब ही मेरी नजर दूर उस रोड पर पड़ी रोड बिलकुल सुन्न थी उस वक्त रोड पर एक स्ट्रीट लाइट जली हुई थी जिसकी वज़ा से रोड साफ दिखाई दे रही थी तो ठीक उस रोड पर मैंने देखा कि कोई जानवर गाय जैसा दिखने वाला था वो वहाँ पर दीरे दीरे चल रहा था मैं उसे लगातार देखे जा रहा था कुछ देर बाद वो गाय जैसा दिखने वाला एक कुट्टे के रूप में बदल गया था लेकिन वो रोड बहुत दूर होने के कारण मुझे ठीक से समझ नहीं आ रहा था कि वो यकीनल कुट्टा ही है या कुछ और लेकिन जहां से मैं देख रहा था वहां से तो उसका कद किसी कुट्टे जितना ही था पर एक बात थी उसके सरीर का कोई अकार नहीं था बहुत ही अजीब अकार खा था उसका सरीर देखते ही देखते कुछ देर बात वो फिर से अचानक एक इनसान के रूप में बदल चुका था ये सब नजारा देखकर मेरे हात पैर सुन हो गए थे साथ ही मेरी धड़गने काफी ज्यादा तेज हो गई थी यकीनन मैं डर गया था और मेरी जगा अगर कोई भी होता तो वो भी डर ही चाता मैं तुरंत अपने भाईयों को उठा कर ये सब दिखाना चाता था पर मेरी नजर उससे हट ही नहीं पा रही थी लेकिन इसके बाद जो मैंने देखा उसे देखकर मैं बिल्कुल चोक गया वो इंसान जैसा दिखने वाला अपने चारो हाथ पैरों से जमीन पर चलने लग गया था और धीरे धीरे अपनी रफ्तार बढ़ा कर भागते हुए उस आम के बगीचे में चला गया ये सब देखकर मैं बहुत ज़्यादा डर गया था और मेरे पास अब दिखाने के लिए किसी को कुछ भी नहीं था एक तरफ दिल में ये भी था कि कहीं मेरा मजाक न बन जाए इसलिए मैं वापस अपनी खट्या की तरफ आया और सोने की कोशिश करने लगा कुछी देर बाद मुझे बड़ी अच्छी नीद आ गई उसके बाद जब मेरी आखे खुली तो सुबा के साथ बज रहे थे मैंने जैसे ही उठने की कोशिश की तो पता चला कि मुझे बखार आ गया था इसके बाद मैंने रात की घटना के बारे में अपने घरवालों को सारी बात बताई तो मेरी दादी ने कहा कि उन आम के बगानों में एक चुड़ैल रहती है ये सुनकर मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया फिर मेरा बुखार करीबन दो दिन तक रहा उसी बीच मेरी दादी ने मंदिर में से विभूती निकाल कर मेरे माथे पर लगा दी और मन ही मन कुछ मंतर से बुद बुद आए जिसके कारण मैं दो दिन पाथ लकीन मानिये बिलकुल ठीक हो गया अब उस रात मेरा वहम था या क्या था ये तो मुझे नहीं पता अगर आपको जो भी ठीक लगे तो नीचे कमेंट में जरूर बताईएगा तो दोस्तों ये थी रोहित कुमार जहां की कहानी मेरी तरफ से एक कमेंट तो ये है कि मेरे हिसाब से शायद वो छलावा था बाकि आपको जो ठीक लगे चलते हैं अपनी दूसरी कहानी की तरफ दोस्तों मैं उत्राखंड का रहने वाला हूँ पर मैं अपने नाम नहीं बताना चाहता और जिस घटना के बारे में आप सुनेंगे वो मेरे साथ ही घटी हुई है पर मेरी कहानी की ये बात आज से पंदरा साल पहले की है जब मैं स्कूल में पढ़ाई कर रहा था वैसे मुझे ठीक समय तो पता नहीं है क्योंकि बहुत जादा समय हो गया है उस समय मैं ट्यूशन भी जाया करता था एक दिन की बात है मेरी ट्यूशन वाली मैं जी के बेटे का जनम दिन था उन्होंने मुझे और मेरे एक दोस्त को जो कि उसी ट्यूशन में पढ़ता था हम दोनों को उन्होंने जनम दिन की पार्टी में बुलाया था तो मैं शाम के समय अपने दोस्त के घर पर उसको नौता देने गया था उसके घर जाकर मैंने उससे कहा कि भाई आज मैम के बेटे का जरंदिर है उनकी पार्टी पर जाना है तुझे भी बुला रखा है हम दोनों साथ में चलेंगे दोस्तो इतना कहने के साथ-साथ मुझे ठीक से याद नहीं है कि मैंने उस दिन क्या हरकते की पर उस दिन के बाद से जब मैं जन्दिन की पार्टी से घर आया तो मेरे साथ कुछ अजीव होने लगा तो उस्तो आप में से जो भी उत्रा खंड से है वो तो जानते ही होंगे कि वहाँ पर भूत प्रेतों और उपरी चाया पर ज़्यादा विश्वास करते है अगर कोई भी अजीव हरकते करे या उसकी तव्यत खराब हो जाए तो बड़ों के मन में यही विचार आता है कि कहीं उपरी चाया तो नहीं है लेकिन ये भी सच है कि उतरा खंड में आज भी ऐसा होता है तो ठीक मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था एक दिन मैं छट पर दिन के समय पतंग उड़ा रहा था तभी मुझे अचानक से चक्कर आने लगा और मैं चक्कर खाकर जमीन पर गिर पड़ा मैं भी होश हो गया था इसके बाद मुझे कुछ याद नहीं है कि मेरे साथ साथ क्या हुआ था यकीन मानिये जब मैं होश मा आया तब मेरे घरवालों ने बताया कि तू भी होश था उस समय तेरा मूँ टेड़ा हो गया था और तेरे मूँ से जाग भी निकल रहा था दोस्तो घरवालों की ये बात सुनकर उस वक्त मुझे इन सब बातों की बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी फिर एक दिन जब मैं स्कूल गया था तो वहाँ भी मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ वही बिहोश होने के बाद मूँ टेड़ा होना यकीन मानिये जब भी मेरे साथ ऐसा हो था तो मुझे इसके बाद कुछ भी याद नहीं रहता और ऐसा मेरे साथ कई बार होते जा रहा था तो मेरे घरवाले काफी परेशान हो गए थे उनको मेरी बहुत ज़्यादा चिंता होने लगी थी तब जाकर घरवालों ने हमारे वही पास के गाउं में एक पंडित जी को मुझे दिखवाया वो हमें जानते भी थे साथ ही मुझे एक बार का वो किस्सा थोड़ा थोड़ा याद है कि जब मुझे फिर से वैसा ही हुआ था तो मेरे चाचा जी ने मुझे वहाँ उस पंडित जी के पास ले गए थे उन्होंने मुझे देखते ही सब कुछ बता दिया था कि उस दिन ये शान को कहीं बाहर गया था और इसने वहाँ पर किसी जगा वाश्रूम किया था उसी वक्त से इसके शरीर में दो आत्माय आ गई थी दो लो ही बेहत खतरनाक थी जो की इस पर हावी हो चुकी है पंडित जी की बात सुनने के बाद मेरे चाचा जी ने उस पंडित से पूछा कि अब इसका उपाय क्या होगा तब उन पंडित जी ने चाचा जी को बताया कि तुम लोग अभी घर जाओ और घर जाकर पूजा पाट करवाना और इनके नाम की खिचडी, कपड़े और मुरगा देना इसके बाद ही सब ठीक हो पाएगा दोस्तो फिर हम लोग वहाँ से घर आ गए और मेरे चाचा जी ने पंडित जी की सारी बात मेरे घरवालों को बताई इसके बाद मेरे घरवालों ने वैसा ही किया सच कहूं तो तब जाकर सब कुछ पहले जैसा हो गया था मैं बिलकुल ठीक हो गया था मैं उस समय छोटा ही था तो मुझे इन सबसे कोई फरक नहीं पड़ा लेकिन मेरे परिवार के लिए वो समय काफी नाजुक था क्योंकि आप सभी तो जानते ही हो परिवार में अगर कोई भी बच्चा परिशानी में होता है तो सारे लोग बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं अब मुझे ये तो नहीं पता कि आपको मेरी कहानी पर यकीन आएगा की नहीं लेकिन मैं जानता हो उत्राखंड के जितने भी लोग होंगे वो इस पर बिलकुल यकीन करेंगे क्योंकि उनके कमेंड आपको जवाब दे देंगे बस इतनी ही थी मेरी ये कहानी तो दोस्तो ये तो थी उत्राखंड की कहानी फिलाल उन्होंने अपना नाम तो नहीं बताया लेकिन जो भी उन्होंने अपना किस्सा सुनाया उसके बारे में अगर उत्राखंड का कोई भी जानता है तो नीचे इन भाई की इस कहानी पर कमेंट करके जरूर बताईएगा बागी चलते हैं हम अपनी तीसरी कहानी की तरब दोस्तो मेरे नाम रोहिट ठाकुर है और आज जो कहानी में आप सभी को सुनाना चाहता हूं वो कहानी मुझे मेरे दादा जी ने सुनाई थी और सचाई तो ये है कि ये उनी के साथ घटी घटना है दोस्तो ये बात सन 1990 की है उस समय हमारे गाउं से खेट काफी दूर हुआ करते थे एक दिन मेरे पिताजी और मेरे चाचाजी मेरी बड़ी बुआ के घर गए हुए थे दिसंबर का महीना था घर पर मेरे दादा दादी, मेरी मा और मेरा चोटा भाई ही था तो ठीक उस समय घर पर कोई जवान आदमी ना होने के कारण पानी लगाने के लिए मेरे दादा जी को ही जाना पड़ा तो जगा पर पहुँचकर मेरे दादा जी ने खेत की किनारे एक जगा पर आग जला रखी थी उस समय मेरे दादा जी को बीडी पीने का बड़ा शोक था पानी लगाने के बाद जहां पर आग जला रखी थी वो वहाँ पर बैट गए थे उन्हें बैठे बैठे बीडी पीने का मन हुआ था उन्होंने अपनी जेब से बीडी का पूरा बंडल निकाला लेकिन उसमें सिर्फ एक ही बीडी थी और वो उसको जलाने ही वाले थे कि तभी वहां अचानक एक चार फुट का आदमी उनके बगल में आकर बैठ गया वो मेरे दादाजी से बीडी पिलाने को कह रहा था फिर मेरे दादाजी ने कहा कि मेरे पास तो एक ही बीडी बची है उन्हेंने मन में ये भी सोचा कि एक ही बीडी है और ये भी मांग रहा है तो दादजी मन में ये सोचने लगे कि मैं ये बीड़ी घर पर जाकर ही प्योंगा वैसे भी थोड़ी देर बाद तो घर ही जाना है ये सोचने के बाद भी दादजी ने वो बीड़ी उस आदमी को दे दी येकीन मानिये जैसी वो बीड़ी उसको मिली तो वो एकदम से खड़ा हो गया और कहने लगा कि मैं कल फिर आऊंगा उसनी ये भी कहा कि मैं कल तुम्हें एक ऐसी चीज दे कर जाऊंगा जिससे तुम्हारी साथ पीडी घर बैट कर खा सकती है लेकिन तुम ये बात किसी को मत पताना इतना कहकर वो आदमी वहां से चला गया इसके बाद दादा जी भी वहां से घर को लोटा है घर आने के बाद उन्होंने उस आदमी की कहुई बातों को मेरी दादी जी को बताया पर दादी जी ने उनकी बातों पर विश्वास नहीं किया तो ठीक अगले दिन फिर दादा जी पानी लगाने चले गए लेकिन इस बार वो थोड़ा जल्दी निकल गए थे दादा जी रोज की तरह उस आख के पास बैठे हुए थे कुछ देर बाद वो आदमी फिर से वहां पर आ गया था और बीड़ी पिलाने को कहा तो दादा जी ने उसे बीड़ी दे दी लेकिन सोचने वाली बात तो ये थी कि वो आदमी बीड़ी पिकर वहां से चुपचाप जाने लगा था और उसको यूँ चुपचाप जाता देख दादा जी ने उसे कल की बात याद दिलाई और उससे जाते जाते ही कहा वो चीज नहीं दे सकता हूँ दोस्तो इतना कहकर वो आदमी वहां से कायब हो गया था दोस्तो ये कहानी भी इतनी ही थी लेकिन आखिर वो आदमी कौन था और वो आदमी ऐसी क्या चीज देने वाला था ये एक पहली बनकर रहे गई है जिसका जवाब आज तक नहीं मिल पाया अगर आपको इसका जवाब मालूम है तो नीचे कमेंट में जरूर बताईएगा तो दोस्तो ये थी रोहिट ठाकुर की कहानी मैं सच कहूं तो दिल से मुझे इस कहानी में थोड़ा इंटरस्टिंग तोड़ा हलका सा ड्रामन पंसा लगा मैं इनकी कहानी को एक सलाम देना जाता हूँ और अक्सर ऐसी कहानिया जिसमें कुछ अलग होगा मैं उनको जरूर अपनी तरफ से एक सलाम जरूर दूँगा आओ चलते हैं अपनी चौती कहानी की तरफ आईए सुनते हैं दोस्तो जो कहानी मैं आप सभी को सुनाने जा रहा हूँ ये कहानी मेरे चाचा जी की है और ये सारी बात मुझे मेरी चाची जी ने बताई थी दोस्तो ये बात अप्रेल 2016 की है उस वक्त हमारे स्कूल की गर्मियों की छुट्टिया पड़ी हुई थी तो मैं कुस दिनों के लिए अपने मामा जी के घर चला गया था और जब मैं अपने मामा जी के घर से वापस आया तो घर आने के बाद ये बात मुझे मेरी चाची ने बताई थी कि उन दिनों गर्मी का मौसम था सब लोग रात को घर के बाहर सोया करते थे एक दिन मेरे चाचा जी भी बाहर सो रहे थे आधी रात में उन्हें सोते सोते नीन में अचानक ठंड सी लगने लगी उन्होंने नीन में ही सोचा कि शायद मौसम खराब हो गया है ही रहे थे कि तभी अचानक से उन्हें कुछ अजीब सा महसूस हुआ जैसे किसी का साया उनका पीछा कर रहा हो उनको एक अजीब सी घबराट होने लगी लेकिन वो फिर भी आते रहे और एकदम से उन्हें किसी हावा ने उठा कर दूर फैक दिया वो दूर जमीन पर जा गिर थी बलकि जमीन से दो फूट उपर हवा में खड़ी हो रखी थी ये देखकर मेरे चाचा जी बहुत जोर से चिलाने लगे उनकी आवाज से बाकी घरवाले भी चाक गए थे वो लोग सब उसी तरफ गए जहां चाचा जी जमीन पर गिरे हुए थे लेकिन तब तक चाचा ज चिलाने के बाद विहोश हो गए थे क्योकि वो मंजर शायद वो सेह न सके और जब घरवाले चाचा जी के पास पहुँचे तो उन्होंने इधर उधर देखा पर वहाँ कोई नहीं था शायद वो और गायब हो गई थी फिर घरवाले चाचा जी को वहां से उठाकर लिया औ चाचा जी ने वो मंजर साफ देखा था इसलिए वो कुछ दिन तक घर के अंदर ही सोए और उसी दोरान उनके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था सब कुछ मानो एकदम ठीक सा हो गया था और जब उन्हें लगा कि अब सब कुछ ठीक है तो वो फिर बाहर ही सोने लगे थे पर अच्छी बात तो ये थी कि उस दिन के बाद से उनके साथ सब कुछ ठीक था लेकिन उस रात की घटना के बारे में सोच कर वो आज भी बहुत ज़्यादा डर जाते है दोस्तो आपको क्या लगता है कि उनके साथ सच में ऐसा हुआ था या फिर या उनका वहम है नीचे कमेंट ज़रूर कीजेगा बागी चलते हैं अपनी पांचवी कहानी की तरफ दोस्तो मेरा नाम कुनाल सिंग है मैं यूपी जिला सुल्तानपूर का रहने वाला हूँ और आज जो कहानी में आप सभी को सुनाऊंगा वो घटना मेरे साथ मेरे मामा जी के वहाँ घटी थी इसके बारे में सोचकर मैं आज भी बहुत ज़ादा डर जाता हूँ दरसल दोस्तो मैं अपने मामा जी के घर गया हुआ था वहाँ मामा जी के बच्चे थे तो हम सब मिलकर खोब मौज मस्ती करते थे ऐसे ही मुझे मामा जी के घर रहते हुए कुछ दिन बीद गए थे एक राग हम सभी बच्चों ने मिलकर एक प्लैन बनाया कि कहीं बाहर घुमने चलते हैं तो अचानक मेरे मामा जी के बेटे ने कहा कि हाँ चलो हम लोग उस भूतिया बाग में चलते हैं उनके घर से थोड़ी दूर एक भूतिया बाग था और सब के सब वहाँ जाने के लिए तुरंत मान भी गए लेकिन तभी मैंने कहा कि वहाँ नहीं जाएंगे कहीं और चलते हैं तब ही सबने मिलकर मुझे ही का कि तू तो डर्पोख है। मैंने का नहीं भाई, मुझे कोई डर नहीं लग रहा। वैसे भी मैं क्यू डरूंगा। मैंने तो बस ऐसे ही कहा था। इसी के साथ मेरे भाई ने मुझ से कहा। कि अगर कहीं घूमने जाएँगे तो वहीं जाएँगे वरना कहीं नहीं जाएँगे। आखिरकार मैंने उनकी बात मान ली थी। मैंने का ठीक है वहीं चलते हैं। दब जाकर सबने कहा कि आज रात को 9 बजे चलेंगे। हम सबने किसटे हुए आनिर की आवास सुनाई दे रही थी तो मैंने उस पर ध्यान नहीं दिया और आगे बढ़ता रहा और हम ठीक भूतिया बाग पहुच चुके थे वहाँ पहुचने के बाद वहीं आसपास में दुकाने भी थी तो मेरे भाई ने कहा कि चलो पहले कुछ खा लेते ह उसके बाद भूतिया बाग के अंदर जाएंगे हम सबने वहाँ से खाने का समान लिया और उसके बाद हम भूतिया बाग के पास रखी बैंच पर बैठ कर खाने लगे इतने में ही एक आवाज मुझे सुनाई थी वह आवाज कुछ इस तरह की थी हेलो कुनाल मुझे भी कु को दे दो मैंने तुरंत पीछे मुड़कर देखा तो वहां कोई भी नहीं था फिर मैंने अपने बाकी भाईयों से पूछा कि तुम्हें अभी किसी की आवा सुनाई दी तोनोंने कोई जवाब नहीं दिया उल्टा मुझसे सवाल किया कि तुम ऐसे की पूछ रहे हो तब मैंन मैंने सोचा शायद ये मेरे अंदर का डर है और कोई बात नहीं साथ हमने जो कुछ भी लिया था वो खतम हो गया था इसके बाद हम भूतिय बाग के अंदर जाने लगे और जब हम जा रहे थे कि तभी मुझे फिर से किसी के आवास सुनाई दी लेकिन इस बार वो आवास य वहां कोई नहीं था लेकिन इसके बाद मैं काफी जादा डर गया था मुझे इतना ज्यादा डर लग रहा था कि मेरे पास बताने के लिए शब्द नहीं है मैंने डरते हुए अपने कापते होटों से अपने भाईयों को कहा कि यहां से घर चलो यहां पर मैं एक पल भी नही रुकूंगा मुझे इसके अंदर नहीं जाना है उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या हुआ तुम्हें मैंने कहा कुछ नहीं हुआ बस यहां से घर जाना है वो लोग मेरी हालत देखकर समझ गई थे कि मैं ठीक नहीं हूँ उन्होंने कहा अच्छा ठीक है हम सब लोग घर चल प्रेज बखार कैसे आया तो मैंने अपनी मा को भूतिय बाग के पास जो भी हुआ था वो सारी बात बताई ये सारी बाते सुनने के बाद वो समझ चुकी थे तो ठीक वो मुझे अगले दिन वही पास में एक बाबा जी के पास लेकर गई उन बाबा जी ने जाड़ फूक क साथ ही मेरी माने बाबा से पूछा कि इसको आखिर हुआ क्या है तब जाकर बाबा ने बताया कि वो एक छलावा था जो आपके बच्चे को उस रात मार देता पर ये बच गया क्योंकि आपके बच्चे के हाथ में हनुमान जी का कड़ा है आप यकीन नहीं करेंगे पर इसी ने आपके बच्चे को बचाया है अब बाबा जी की ये बात सुनकर हम सब घर लोट आई थे और घर आने के बाद मेरा बुखार भी कम हो गया था धीरे धीरे मैं एकदम ठीक महसूस कर रहा था तो उस तो जादा कुछ तो नहीं हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि अगर पुरी आत्माएं है तो उनसे हमें बचाने के लिए भगवान भी कहीं न कहीं है बाकी आप लोग क्या समझते हैं नीचे कमेंट में मुझे भी बताईएगा तो दोस्तो ये थी कुणाल की कहानी आपको जैसी भी लगी हो नीचे कमेंट जरूर करना बाकी अब हम चलते हैं हमारी आज की आखरी कहानी की तरफ आएए सुनते हैं दोस्तो मेरे नाम शुबम जीत है मैं ओडीशा का रहने वाला हूँ ये कहानी मेरी ही है और इसका डर आज भी मेरे अंदर कहीं न कहीं है दोस्तो ये उस समय की बात है जब मैं 9 साल का था तब मैं अपनी मासी के घर जो की गाउं में रहती है वहां रहने गया था महां मेरे चार दोस्त हैं वो सब मुझसे बड़े हैं मैं जब वहां गया था तो उनके साथ घोमने जाता था हमारे उडीशा में ताड के फल को बहुत ज़्यादा पसंद गिया जाता है और जिस मौसम में वो फल होता है उसी मौसम में मैं वहां गया हुआ था साथ ही उन दिनों मेरे नाना जी हर रोज सुबह के चार बजे टहलने जाते थे तो मैंने और मेरे बाकी दोस्तों ने मिलकर एक प्लैन मनाया कि नाना जी के घर से निकलने के पाद हम सब लोग साइकल लेकर ताड के फल तोडने जाएंगे और हमने ठीक एक दिन ऐसा ही किया हम सब चार बजे नाना जी के जाने के बाद साइकल पर ताड के फल तोडने चले गए थे और जहां ताड का पेड था उसके दूसरी तरफ नदी भी थी साइड में रेलवे लाइन भी थी जहां पर गाउं के लोग ट्रेन की नीचे आकर लेकिन उस समय मुझे ये बात बिल्कुल पता नहीं थी हम सब वहां पहुच गए थे जहां पर दाड के पेड थे हम लोगों ने मिलकर अपनी साइकल को किसी पेड के नीचे लगा दिया और फल तोडने में बिजी हो गए मेरे दोस्त मुझसे बड़े थे तो वो पेड पर चड़कर फल तोड़कर नीचे फैकने लगे थे और मैं नीचे से उठा उठा कर उन्हें साइकल की जो बास्केट होती है उसमें डाले जा रहा था हम लोगों को ये सब करते हुए करीबन आदा घंटा हो चुका था उन दिनों सर्द्यों का मौसम भी था इसलिए उस वक्त अभी अंधेरा ही हो रहा था लेकिन चांदी की रोश्टी में हमें सब कुछ अच्छे से दिखाए दे रहा था फिर हमने सोचा कि अब हमें घर चलना चाहिए तो मेरे दोस्त पेड़ के नीचे उतरे और साइकल पर बैठकर जाने लगे वो सारे मिलकर मुझे डराने के पैरो की अवाज आ रही थी ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे पीछे पड़ा है और जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो थोड़ी दूर पर एक औरत दिखाई थी पर वो अपना चहरा दूसरी और करके खड़ी थी तो मुझे लगा कि वो औरत शायद रास्ता भटक चाहिए लेकिन तब भी उसने कोई जवाब नहीं दिया पर थोड़ी देर बाद उसने अचानक अपनी गरदन उस नदी की तरफ की और फिर वापस सामनी की तरफ घुमा दी थी मैं ये सब देखकर काफी ज़्यादा डर गया था मैं उस वक्त छोटा ही था तो इन सब के बा पानी के अवाज के अलावा भी भेडी की तरह गुराने लगी थी ये सब देखकर मेरा दिल चोरों सो धड़कने लगा था लेकिन उस औरत ने मेरी तरफ अपना चेहरा नहीं गुमाया मैं उसको बस देखे जा रहा था और देखते देखते मेरी निजर उसके पैर उपर मैं नीन से जा गया हूँ मैं तुरंट पल्टा और भागते भागते उनके पास चला गया उनके पास जाकर मैंने उन्हें सारी बात बता दी थी डर के कारण मेरी हाला बहुत ज़्यादा खराब थी मेरी पूरी बात सुनने के बाद मेरे दोस्तों का भी डर के मारे बुरा हा वो लोग मुझे फोरण घर लेकर आ गए और घर लाने के बाद मुझे पानी पिलाया मुझे बड़ी बिचैनी सी हो रही थी इसलिए मैंने ये बात अपने घर पर बताई घर वाले मुझे तुरंट बाबाजी के पास ले गए उन बाबाजी की वजह से मैं बिल्कुल ठीक हो लेकिन तब से लेकर आस तक मां अंधेरे के समय कभी बाहर नहीं गया हमेशा धूक निकलने के बाद ही गर से बाहर जाता हूं। तो दोस्तों यह थी हमारी आज की कहानिया मुझे उम्मीद है क्वें अबेब का सब कद रहे हो दिका में हमेशा इंतार आक हूँ बागी मिलता हूँ आपको कुछ नई कहानी में तब तक के लिए बाए बाए